This is Innovledia.
Hello and welcome. इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि Autodesk Maya का एजुकेशनल लाइसेंस हम लोग कैसे ऑनलाइन ले सकते हैं। अगर आप एक टीचर है या फिर एक स्टूडेंट जो या तो 3D सीख रहे हैं या फिर एनिमेशन सीख रहे हैं या फिर 3D modelling सीख रहे हैं या फिर VFX कर रहे हैं, ऐसा कोई कोर्स कर रहे हैं या करवा रहे हैं, या तो सीख रहे हैं या फिर सिखा रहे हैं, तो फिर आपको कोई पायरेटेड सॉफ्टवेयर या पायरेटेड लाइसेंस या पायरेटेड वर्जन या फिर आपका कमर्शियल वर्जन यूज़ करने का कोई ज़रूरत नहीं है। Autodesk आपको एजुकेशनल लाइसेंस प्रोवाइड करता है जो कि आपका 3 साल तक वैलिड रहता है, यानी कि आप 3 साल तक या तो सीख सकते हैं या फिर सिखा सकते हैं बिना कोई रोक टोक के। तो आइए देखते हैं हम लोग ऑनलाइन कैसे लाइसेंस ले सकते हैं एजुकेशनल। सबसे पहले हम लोग को जाना होगा ब्राउज़र में, वेब ब्राउज़र का एड्रेस बार पे आप टाइप कर सकते हैं www.google.com। ठीक है, ये है गूगल। और अदरवाइज़ अगर यहाँ नहीं खोलना है तो आप डायरेक्टली यहाँ भी टाइप कर सकते हैं, क्योंकि आजकल गूगल क्रोम में न्यू टैब में ही सर्च बार दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग को टाइप करना है Autodesk स्टूडेंट, बस इतना ही टाइप कीजिए, वर्जन। और सबसे पहला जो साइट आएगा आप उसको खोल सकते हैं, right click, open link in new tab. यहाँ पे जब आप जाएंगे तो Autodesk स्पेशली ये सेक्शन बना के रखा है फॉर the students. देख रहे हैं यहाँ पे फ्री सॉफ्टवेयर लिखा हुआ है, और अगर यहाँ पे जाएंगे तो देख रहे हैं बहुत सारा सॉफ्टवेयर है जो फ्री में अवेलेबल करवाता है स्टूडेंट्स के लिए Autodesk. इसमें से हम लोग Maya में क्लिक करेंगे because हम लोग को Maya का ज़रूरत है। दूसरा चीज़ ये है कि अगर आपको Maya का एजुकेशनल लाइसेंस चाहिए और एजुकेशनल वर्जन आपको डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपका एक Autodesk में अकाउंट होना ज़रूरी है। अगर अकाउंट है तो ठीक है, साइन इन कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो आपको पहले क्रिएट अकाउंट करना पड़ेगा। तो चलिए क्रिएट अकाउंट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आ रहा है कंट्री चूज़ करने के लिए, फिर educational role and then institution type. तो हम लोग कंट्री में जाके मैं चूज़ करता हूँ India because I live in India. India. Educational role एक स्टूडेंट में डालता हूँ because आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट ही होंगे, so let's select student. Institution type यहाँ पे हाई स्कूल, सेकेंडरी, यूनिवर्सिटी और पोस्ट सेकेंडरी, जो भी आपका मन हो आप कर सकते हैं, जिसमें भी आपका इच्छा हो, click. And then date of birth, date of birth आप कुछ भी चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि दिसंबर 10 1991 2, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो इसमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। फिर सारा चीज़ भरने के बाद नेक्स्ट, फिर इसमें नाम डालना है, मैं अभी डालता हूँ फर्स्ट नेम लास्ट नेम, ये आपका नाम हो जाएगा। यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पे लास्ट नेम, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी डालना है अपना। एक वैलिड ईमेल आईडी डालिएगा because इसी में आपका लाइसेंस इन्फॉर्मेशन भेजा जाएगा। तो अगर आप फेक ईमेल का इस्तेमाल करते हैं तो प्रॉब्लम में आप खुद ही पड़ेंगे। सो मैं यहाँ पे एक वैलिड ईमेल एड्रेस टाइप कर रहा हूँ जिसमें वो जाएगा, जो लाइसेंस होगा वो इसी ईमेल में जाएगा और वो वहाँ पे सेव भी रहेगा, जिसको हम लोग बाद में प्रिंट आउट भी कर सकते हैं। यहाँ पे पासवर्ड बना रहे because ये क्योंकि अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पे पासवर्ड आपको डालना होगा, जिसका यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया दिया हुआ है जिसमें मिनिमम एक लेटर होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए और 8 कैरेक्टर से ज़्यादा होना चाहिए। मतलब मिनिमम 8 कैरेक्टर का होना चाहिए, बट आप उससे ज़्यादा ले सकते हो, बट 8 कैरेक्टर से कम नहीं। और यहाँ पे 3 यूनिक कैरेक्टर्स होना चाहिए दिखा रहा है, ठीक है। तो हम लोग डालते हैं एक पासवर्ड, ठीक है, मैंने डाल दिया, सारा क्राइटेरिया फुलफिल हो गया। अब यहाँ पे I agree इस पर चेक करना है एंड then create account. यहाँ पे क्या दिखा रहा है, वेरिफिकेशन रिक्वायर्ड। जब आप पहली बार Autodesk का वेबसाइट में आप साइन अप कर रहे होंगे तो यहाँ पे आपका ईमेल वेरीफाई किया जाएगा कि आपने सही ईमेल डाला या फिर किसी और का डाल दिया। तो यहाँ पे आपको जब आप रजिस्टर कर चुके होंगे तो एक लिंक भेजा जाएगा आपका ईमेल में, जिसमें जाके आपको क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पे मैं अगर गया तो मोहन प्रसाद ये जो अकाउंट है ये खुला हुआ है इस वक्त। यहाँ पे देखिए आया है Autodesk की तरफ से एक email, verify your Autodesk account. इसको ओपन करना है क्लिक करके और यहाँ पे जो वेरीफाई ईमेल दिया हुआ है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये एक न्यू टैब में खुलेगा और फिर क्या दिखा रहा है, account verified, this single account gives you access to all your Autodesk products. जी हाँ, एंड यहाँ पे डन कर देना है, ठीक है। रीडायरेक्टिंग। अब यहाँ पे आप चाहे तो कुछ और भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि ये एक्स्ट्रा स्टेप है जहाँ पे आपको अपना इंस्टीट्यूट का नाम देना होगा, अगर वो है तो ठीक है और अगर नहीं है तो फिर आपको ऐड करना पड़ सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे डाला बट यहाँ पे नहीं दिखा रहा है, वो है ही नहीं इस लिस्ट में, बट फिर भी हम लोग ट्राई कर सकते हैं। मीडिया एंड एंटरटेनमेंट कर सकते हैं। अगर आप आर्किटेक्चरल सीख रहे हैं तो आर्किटेक्चर पे साइन मतलब चेक करें या फिर इस पे चेक करें, जो भी आप कर रहे हो या जो भी सीख रहे हो या सिखा रहे हो। और एनरोल्ड फ्रॉम यहाँ पे आप डाल सकते हैं जब से आप वाकई में एनरोल्ड हुए हो, और अगर नहीं हुए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अपने से डाल सकते हैं जो आपका मन हो। मैं डाल देता हूँ एनरोल्ड फ्रॉम ओके जनवरी 2020।
Graduate in, okay December, okay next month January and 2023 maybe next, imaginary है, ठीक है। यहाँ पे दिखा रहा है name of educational institution, जो कि यहाँ पे दिखा रहा नहीं है। The record doesn't exist in our database. ऐसे में आप यहाँ पे इस पर क्लिक कर सकते हो, एडिट टू our records. इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ऐड हो जाएगा एंड then फिर आप नेक्स्ट, ओके क्लिक कीजिए फिर से उसमें और आप डालिए इसमें। मैं डाल देता हूँ। इंजीनियरिंग कॉलेज है, पॉलीटेक्निक है, वोकेशनल स्कूल है। मैं इंजीनियरिंग तो चूज़ नहीं करूँगा, ना ही पॉलीटेक्निक, मैं वोकेशनल स्कूल ही चूज़ करता हूँ फ़िलहाल के लिए, because इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं है। यहाँ पे मैं डाल सकता हूँ कोई भी सिटी का नाम अगर आप डाल रहे हो ऐसे, ठीक है, सिटी एंड स्टेट, और यहाँ पे कंट्री महाराष्ट्र ऐड। अब वहाँ पे दिखा रहा है फिर से वही चीज़। अब आप नेक्स्ट कर सकते हो क्योंकि मैंने ऐड कर दिया था इसलिए अब वो ले लेगा। Your account is now updated to access the Autodesk education community. Continue, continue पे क्लिक करें एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे साइन इन हो चुका है, ठीक है। इनिशियली अगर मैं यहाँ जाता तो वहाँ पे नहीं था, बट अब क्योंकि दोबारा से रीलोड हो गया है तो यहाँ पे अब दिखा रहा है कि लॉग्ड इन है, welcome back Mohan Prasad दिखा रहा है और यहाँ पे साइन आउट का ऑप्शन भी है। ये पेज बिल्कुल वहीं पे है जहाँ से हम लोग ने शुरू किया था, वहीं पे वापस पहुँच गया हूँ। और वर्जन में मैं यहाँ पे चूज़ कर सकता हूँ, आप चूज़ कर सकते हो कि आपको कौन सा वर्जन Download करना है या किस में सीखना है। मैं अभी Maya 2020 को ही Download करने वाला हूँ, तो इसको सिलेक्ट करना है ड्रॉप डाउन में से सिलेक्ट हो गया, यहाँ पे चेक मार्क आया है। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको चूज़ करना है, अगर आप लिनक्स यूज़ कर रहे हो तो लिनक्स सिलेक्ट करें, विंडोज़ सिलेक्ट करें अगर विंडोज़ आप यूज़ कर रहे हैं, या फिर अगर मैसिंटोश यूज़ कर रहे हैं तो फिर मैक OS X select कर सकते हैं। बट मैं अभी विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मैं विंडोज़ सिलेक्ट करूँगा। And then language English. Your request for an Autodesk educational license has been received and is being processed. We'll send you an email when your license details are available and your Autodesk software can be installed. Our apologies for this delay. दिखा रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, ये लाइसेंस आपको मिल जाएगा। यहाँ पे मैं देख लेता हूँ आया कि नहीं। ओके, हालांकि आप इंस्टॉल तब तक कर सकते हो जब तक लाइसेंस नहीं आता है। मैं अभी Download पे लगा देता हूँ, यहाँ पे इंस्टॉल now ना करके Download now. देखिए यहाँ पे दिखा रहा है your file is downloading, this could take a few minutes, so please keep this window open until the file has downloaded. यहाँ पे Download हो रहा है, हो गया। अब इसको या तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, डायरेक्टली खुल जाएगा, या फिर यहाँ पे एरो में क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, शो इन फोल्डर, और इस पर फिर डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दिखाएगा Autodesk Download now. ये एक और एक डाउनलोड मैनेजर को डाउनलोड करता है जो कि यहाँ पे है Autodesk डाउनलोड मैनेजर सेटअप। ये डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। ये पूरा सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं हो रहा है, ये जो छोटा सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हुआ ये एक और एक डाउनलोडर को डाउनलोड कर रहा है जो कि Maya को डाउनलोड करके हम लोग के लिए देगा कंप्यूटर में। यहाँ पे दिखा रहा है ये नेट का स्पीड पे डिपेंड करेगा, अगर आपका इंटरनेट स्लो है तो थोड़ा स्लो काम करेगा, अगर आपका इंटरनेट बहुत फास्ट है तब तो बहुत ही जल्दी ये पार हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कब हो गया। यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे येस करना है, do you want to allow this app to make changes to your device, yes. अब यहाँ पे आया है, यहाँ पे भी आपको एग्री में सिलेक्ट करना होगा एंड then install. Installing हो गया, ये चीज़ जो था ये भी इंस्टॉल हो गया, उसको अलग से करने का ज़रूरत नहीं है। अब इसको मिनिमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डाउनलोड का फोल्डर चूज़ करने को कहा जा रहा है, सी Autodesk, इसको आप ओके कर सकते हैं, चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। अगर आपका सी ड्राइव में स्पेस है तो आप इजीली ओके कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 GB का स्पेस लगेगा आपको। ओके कीजिए और यहाँ पे देखिए डाउनलोडिंग शुरू हो गया है ऑलमोस्ट। ये वाला Maya 2020 global non specific Windows 64 bit, यहाँ पे देख रहे हैं डाउनलोडिंग शुरू हो गया है। आप तब तक इसको या तो यहाँ देख सकते हैं लाइसेंस आया कि नहीं आया, इसको क्लोज़ कर सकते हैं। अब थोड़ा सा वेट करते हैं इसका डाउनलोडिंग होने के लिए। जैसे ही डाउनलोडिंग ख़त्म हो जाएगा वैसे ही हम लोग इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। So let's wait for some time. ये लीजिए आपका ऑलमोस्ट डाउनलोड हो आया है, देखिए यहाँ तक पहुँच गया है ऑलमोस्ट। ये ऑलमोस्ट 100% होने ही वाला है, लेस देन 1 मिनट रिमेनिंग। अगर आपका नेट फास्ट है तो ये बहुत ही जल्दी डाउनलोड हो जाएगा, और अगर आपका नेट बहुत स्लो है तो फिर थोड़ा टाइम लगेगा। यहाँ पे पॉज ऑल का भी ऑप्शन दिया हुआ है, क्योंकि एक Autodesk का डाउनलोड मैनेजर है इसलिए इसमें पॉज का भी ऑप्शन दिया हुआ है। इन केस अगर आपका नेट कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप इसको पॉज कर सकते हैं, फिर जब नेट ठीक हो जाएगा तो आप वापस इसको रिज्यूम भी कर सकते हैं। तो एटलीस्ट इतना फैसिलिटी इसमें दिया हुआ है। यहाँ पे भी पॉज है और यहाँ पे ओपन फोल्डर का ऑप्शन भी दिया हुआ है, छोटा सा दिया हुआ है, देख रहे हैं ओपन फोल्डर का ये ऑप्शन है और ये पॉज का ऑप्शन है।
ये एक्चुअली मल्टीपल सॉफ्टवेयर Download करने के लिए बना हुआ है, मतलब Autodesk का Maya 2020, 2018 या बहुत सारा 3D Max, ये सब एक साथ Download हो सकता है। तो इसीलिए सबके लिए अलग अलग सेपरेट सा पॉज बटन दिया हुआ है, आप इसको पॉज भी कर सकते हैं। अभी ऑलमोस्ट हुआ है, देखिए हो गया, हो भी गया और इंस्टॉलेशन भी शुरू हो गया। इसको यहाँ पे ड्रैग कर सकते हैं। देखिए प्रिपेयरिंग फॉर इंस्टॉलेशन, ये एक्सट्रैक्शन हो रहा है। ये कहाँ पे अभी गया है आपको पता है, कहाँ पे Download हुआ है, इस पर क्लिक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो फोल्डर ऑटोमेटिक खुल जाएगा। देखिए सेटअप फाइल, ये एक्चुअली मेरा Download हुआ है सी ड्राइव, ठीक है। अगर मैं my computer में जाता हूँ, this PC C drive, यहाँ पे Autodesk का फोल्डर बना हुआ है, इसको ओपन करेंगे। ओके, यहाँ पे यस क्लिक करना है because वो सॉफ्टवेयर रन हो चुका था। यस, यहाँ पे देखिए ओपन कीजिए, ये देखिए ये वाला सेटअप फाइल को आपको रन करना होता है। ये जो सेटअप फाइल है इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कीजिएगा, ठीक है। और इसको मिनिमाइज़ करते हैं। फिलहाल यहाँ पे रन हो चुका है, तो देखिए ये है उसका इंटरफेस। यहाँ पे हम लोग को जाना है, इसको ही मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, मिनिमाइज़। और यहाँ पे इंग्लिश या फिर कुछ और भी लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश ही ज़्यादातर हम लोग रखते हैं। यहाँ पे I agree to the terms of use करना है चेक, तभी जाके ये बटन इनेबल्ड होगा, जिस पे हम लोग को नेक्स्ट पे क्लिक करना है। कहाँ पे इंस्टॉल करना है इसको आप करंट जो भी दिया हो इस पे छोड़ सकते हैं, और अगर आपको किसी और ड्राइव में इंस्टॉल करना है तो आप ब्राउज़ करके कोई और ड्राइव भी सिलेक्ट कर सकते हैं, but by default C drive he best है। नेक्स्ट, सिलेक्ट एडिशनल कंपोनेंट्स जो इसमें इंस्टॉल करना है। ये प्लगइन्स है, Arnold for Maya, Bifrost for Maya और सब्सटेंस इन Maya. ये टेक्सचरिंग के लिए है, शेडिंग के लिए, ये सिमुलेशंस के लिए है और ये लाइटिंग एंड शेडिंग के लिए है। तो तीनों को ही चेक ही रखिएगा because तीनों का बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है और तीनों Maya के साथ फ्री है, मतलब Maya के साथ इंक्लूडेड है। नहीं तो इनिशियली ये सारा सेपरेट प्लगइन्स हुआ करता था जिसका अलग से कॉस्ट भरना पड़ता था, बट अब ऐसा नहीं है। सो इसको चेक ही रखिए, अनचेक मत कीजिएगा और Install. Install होने में लेकिन थोड़ा बहुत टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट तो करना ही पड़ेगा, एटलीस्ट थोड़ा पेशेंस आपको रखना है। अगर आप SSD में इंस्टॉल कर रहे हैं, हार्ड डिस्क में नहीं कर रहे हैं, तो फिर आपका थोड़ा जल्दी होगा, बट फिर भी थोड़ा बहुत टाइम लगता ही है because Maya बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर है, ये 4 GB का सॉफ्टवेयर है। सो इंस्टॉल होने में इसको थोड़ा टाइम तो लगता ही है, एटलीस्ट 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट लग सकता है। अगर आप हार्ड डिस्क में इंस्टॉल कर रहे हैं तो आपको एटलीस्ट हाफ एन आवर भी लग सकता है। बट क्योंकि मेरा हार्ड डिस्क नहीं है, मेरा एक SSD लगा हुआ है, C drive मेरा SSD है, जिसके वजह से देखिए Maya कितना जल्दी इंस्टॉल हो रहा है। 10% हो भी गया, 11% में ही पहुंच गया और आगे भी जल्दी जल्दी हो ही जाएगा। So let's wait.
तो ये लीजिए Maya हो गया कंप्लीट इंस्टॉलेशन। देखिए यहाँ पे इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया, यहाँ पे चेक मार्क दिखा रहा है, तीनों का तीनों प्लगइन्स भी इंस्टॉल हो गया और यहाँ पे इसका शॉर्टकट भी आ गया। हम लोग को करना क्या है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने से क्या होगा कि Maya स्टार्ट हो जाएगा और सबसे पहले जो आएगा वो है लाइसेंस, कि हम लोग को लाइसेंस एंटर करना है। यहाँ पे मल्टी यूज़र तब जब मल्टीपल, जैसे एकेडमिक लाइसेंस लेके रखे हो तो फिर मल्टीपल यूज़र आएगा, उसमें एक ही लाइसेंस के थ्रू आपका मल्टीपल यूज़र्स यानी कि मल्टीपल कंप्यूटर्स में आप Maya को रजिस्टर कर सकते हैं अंडर एजुकेशनल लाइसेंस। बट क्योंकि हम लोग का सिर्फ सिंगल यूज़र है, हम लोग ज़्यादातर हम लोग में से सब सिंगल यूज़र ही यूज़ करने वाले हैं, तो हम लोग को इस पर क्लिक करना है, क्लिक, और साइन इन करना होगा। एजुकेशनल लाइसेंस बिल्कुल फ्री है, आपको इसके लिए कोई भी पैसा नहीं लगता है। इस पर आपको लॉगिन करना होगा, वही सारा इसमें आपको डिटेल डालना होगा जो आप साइन अप करते टाइम डाले थे, जैसा कि ईमेल। तो मैं यहाँ पे ईमेल डालता हूँ अपना पर्सनल, जिससे मैंने रजिस्टर किया था इससे पहले। ईमेल डालने के बाद आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे, वेरीफाइंग, फिर पासवर्ड डालना है। एक बार साइन इन कर लेंगे तो फिर इसमें एप्लीकेशन में साइन इन हो जाएगा। ये रहा आउटपुट विंडो, ये ऑटोमेटिक अभी खुलने वाला है। यहाँ पे अभी और भी लाइसेंस इन्फॉर्मेशन दिखा सकता है इसमें एंट्री करने के लिए। Would you like to start a trial और सब्सक्राइब now, तो ऑलरेडी have a licence, तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ये नीचे वाले में यहाँ पे नहीं करना है। सब्सक्राइब now तब करना है जब आप परचेज़ किए हों, क्योंकि हम लोगों ने परचेज़ नहीं किया है। हम लोग क्या किए अभी जस्ट हम लोग स्टूडेंट लाइसेंस के लिए रजिस्टर किए, तो ट्रायल भी नहीं कर सकते। ट्रायल है 30 डेज़ के लिए चलेगा और फिर बंद। और इसमें आपका अगर परचेज़ किए हो तो तब ये सब्सक्राइब now करना होगा। अब इसको सब्सक्रिप्शन क्योंकि हम लोगों ने नहीं लिया है तो हम लोग को क्लिक करना है already have a licence, click. यहाँ पे एंटर ए सीरियल नंबर में क्लिक करना है।
ये जो विंडो आया है यहाँ पे Autodesk का प्राइवेसी स्टेटमेंट दिखा रहा है और इसको I agree ही करना होगा। So click on I agree. यहाँ पे दिखा रहा है welcome to Autodesk Maya 2020, 30 days remaining. ये ट्रायल है एक्चुअली में और हम लोग को एक्टिवेट करना होगा अभी इसको एक्टिवेट। यहाँ पे दिखा रहा है सीरियल नंबर, देखिए प्रोडक्ट की ऑटोमेटिक लिया हुआ है। अभी मुझे सीरियल नंबर यहाँ पे डालना होगा जो कि ईमेल में आया था और वहाँ वेबसाइट में भी आया था, तो वही सीरियल नंबर यहाँ पे अभी डालना होगा जो कि मैं एंटर करता हूँ। ये सीरियल नंबर को आप लोग यूज़ ना करें, आप लोग अपना पर्सनली रजिस्टर करें, ये सबसे ज़्यादा बेटर रहेगा रादर देन कि आप इसको कॉपी करके डालें, because ये काम नहीं करेगा। ये मैक्सिमम 2 कंप्यूटर्स तक जाता है और मुझे पूरा यकीन है यूज़ हो ही जाएगा। सो आप लोग अपना पर्सनल ईमेल से करें, अपना खुद का अकाउंट बनाएं। इससे क्या होगा कि आपके नाम पे रजिस्टर्ड रहेगा, तो इन केस अगर कभी भी ऐसा कोई सिचुएशन आता है जहाँ पे आपको अपना लाइसेंस प्रेजेंट करना रहे तो आप कर सकते हैं और वो वैलिड भी होगा, फेक नहीं होगा एटलीस्ट। एक बार इसमें सीरियल नंबर डाल दिए हो और प्रोडक्ट की डाला हुआ है, अब इस पर आप नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे दिखा रहा है activating your product license, internet connection होना चाहिए उस वक्त, तभी वो एक्टिवेट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। यहाँ पे दिखा रहा है Autodesk Maya 2020 has been successfully activated, thank you for activating. एक बार हो गया, अब फिनिश पे क्लिक करना है। अब क्या होगा, Maya ओपन होगा, सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे दिखा रहा है एजुकेशनल स्टैंडअलोन लाइसेंस में अंडर में रजिस्टर्ड हुआ है। ठीक है, यहाँ पे दिखा रहा है Maya लोडिंग, ये Maya एक्चुअली ओपन हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे Maya खुल गया है, इसमें थोड़ा बहुत लोडिंग टाइम लगता है। इसको मैं करता हूँ मैक्सिमाइज। नीचे में येलो रेड बहुत कुछ आपको यहाँ पे बैंड्स में दिखाई देंगे, मतलब हाईलाइटेड होते रहेंगे। एक्चुअली पीछे में बैकग्राउंड में ये प्लगइन्स लोड होते रहते हैं और उसको लोडिंग में टाइम लगता है, इसलिए Maya जब भी ओपन हो तो एटलीस्ट 1 या 2 मिनट तक वेट करें इससे पहले कि आप कुछ भी यहाँ पे क्लिक करें। देखिए यहाँ पे आया है, यहाँ पे highlight what's new, show this at startup, इसको अनचेक कर सकते हैं, ओके क्लिक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऊपर में दिखा रहा है Autodesk Maya 2020 student version. ये इस बात का प्रूफ है कि ये Student Version के अंडर में रजिस्टर्ड हो चुका है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी दिखा रहा है साइन इन किया हुआ है, मैंने साइन इन किया था, सो वो भी यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है और शो कर रहा है।
ठीक है, हो गया। यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मैं यहाँ पे साइन आउट भी कर सकता हूँ, मैनेज लाइसेंस, बट इस सब का कोई ज़रूरत नहीं है। एक्सप्लोर परचेज ऑप्शंस, कल को अगर कोई परचेज़ करने का ज़रूरत पड़ा तो मैं परचेज़ भी कर सकता हूँ और फिर then extend कर सकता हूँ अपना लाइसेंस। बट ज़रूरत पड़े तो यहाँ साइन आउट भी कर सकता हूँ, बट इसका कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर आपका पर्सनल कंप्यूटर है तो आप बिल्कुल भी साइन आउट ना करें, कोई ज़रूरत नहीं है। और जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि वो जो लाइसेंस के लिए मैंने पहले अप्लाई किया था इनिशियली में जब मैं रजिस्टर कर रहा था मोहन प्रसाद के नाम से, वो आ जाएगा मैंने कहा था, और देखिए आ गया है। लेकिन ये जो लाइसेंस है ये पूरा ऑलमोस्ट एक दिन बाद जाके आया है। तो आप जब अप्लाई करेंगे लाइसेंस के लिए तो हो सकता है आपको एक दिन तक वेट करना पड़ सकता है। तो पेशेंटली थोड़ा वेट कीजिएगा और आपका लाइसेंस आपको ज़रूर मिल जाएगा। ये देखिए लाइसेंस यहाँ पे मिल गया है, बट अब इसका मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने अपना पर्सनल जो लाइसेंस मैंने लिया था उससे मैंने एक्टिवेट कर लिया है, जो कि फिर से स्टूडेंट लाइसेंस ही है। देखिए यहाँ पे ये स्टूडेंट लाइसेंस ही है, स्टूडेंट वर्जन लिखा हुआ है, इसे मैंने ऑलरेडी एक्टिवेट कर लिया है, इसलिए अब उसका ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो आने में लेट कर रहा था। तो मैंने जो ये रजिस्टर किया था ये बस आप लोग को दिखाने के लिए रजिस्टर किया था, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग लाइसेंस, ऑनलाइन एजुकेशनल लाइसेंस हम लोग ले सकते हैं Autodesk का ऑफिशियल साइट से, और फिर उसका जो सेटअप फाइल है Maya का उसको Download कर सकते हैं एंड then उसको इंस्टॉल एंड then उसको एक्टिवेट भी कर सकते हैं। और इस तरह से आपको एक फ्री का सॉफ्टवेयर मिल जाता है 3 साल के लिए। ये जो लाइसेंस है 3 साल तक वैलिड रहेगा। जिस डेट से आपको वो रजिस्ट्रेशन के बाद मिला है लाइसेंस उसी डेट से वैलिड रहेगा, भले आप उसको इंस्टॉल किए हो या ना किए हो, जिस डेट से आपको मिला है उसी डेट से ही वो वैलिड रहेगा 3 साल तक। तो उसका अच्छे से इस्तेमाल करें और अच्छे से सीखें, या सिखाना है तो सिखाएं। और ये सारे जो वीडियोस है ये आपको मिल जाएंगे हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में। Until then, thank you.